वाम ओलेक्व वीवर्ज, वेलकम बैक तो अनदर वीडियो, आज की वीडियो में हम आटोकेड में लेओट विडिश्केल कैसे क्रियेट करते हैं, यह चीज हम लोग डिसकस करेंगे, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग से रक्वेस्ट है, कि आप मेरे चैनल को स संद आ रही है, तो आप लाइक जरूर किया किजिए, और कमिंच सेक्षन में अपने राय का जहार जरूर किया किजिए, ठीक है, तो मैं वीडियो स्टार्ट करता हूं, यह मैंने कुछ लेओट पहले क्रियेट कियो हैं, ठीक है, इनके मैंने PDF भी प्रिंट किये हैं, ठीक है यह आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, कि इसमें Key Plan भी है, और यह Alignment भी मैंने Print कियो ही है, तो यह मारा Model Space है, ठीक है, इसमें यह 2-3 Alignment मैंने Track कियो है, तो इनहीं की Printing के बारे में हम बात करेंगे, कि इसको Scale से हम लोग कैसे Print कर सकते हैं, Art iPad में, तो इसके लिए मेरे पास ए यहां पर मैं new layout create करता हूं जो पहले इसमें by default है इसको मैं delete करता हूं और मैं इसको modify करता हूं यह आलड ही हम लोग पहली भी वीडियो में देख चुके हैं तो इसको मैं repeat कर रहा हूं high quality PDF मैंने इससे select किया है और यह जो page हमने last layout में create किया था वही page मैं इसमें set करके preview करता हूं और इसको ok कर देता हूं तो यहां पर हमारा a3 page जो है वह setup हो चुका है ठीक है अभी हमने अपना जो भी template आपके पास है ठीक है आपने already जो बनाया हुआ है आप इसमें वह लाएंगे वह आपका model space में हो सकता है layout में हो सकता है कहीं भी हो सकता है मेरे पास इसर layout में मैंने already copy करके रखा हुआ है ठीक है तो मैं आप लोगों को दिखाता हूं यह वही template है जो already हमने पहले use किया है ठीक है तो मैं यहां से इसको copy करता हूं okay clipboard copy with base point okay तो base point से मैं क्यों इसको copy कर रहा हूं यह भी आप देखेंगे okay मैं इसको end point ले रहा हूं यह मेरा base point है यहां से मैंने इसको copy किया यह layout 3 जो है यह अभी हमने create किया है यहां पे लाकिए आप भी हम इसको paste करेंगे जैसे मैंने इसको paste किया है तो यहां से मुझे base point का पूछा जा रहा है कर आपने पर आपने इसको paste करना है तो यहां घूरू कॉमा 01 दे रहा हूं last video में यह अपन फूरू कॉमा 01 पर drop किया था था इसलिए मैं इसको यहां पे जीरो कॉमाज, जीरो कॉमाज जैसे ही मैंने इसको इंट्री किया है तो यह अपनी एक्ट्वल पोजिशन पे जहां पे हमें रिक्वाइड था, यह वहां पे आ गया है, ठीक है, तो अभी हमने इसमें अपना लेयाउट करेट करने हैं, और आपनी फिर्ट करनी है, थीक है, तो मैं इसको फस्ट जो है, जस्ट मैं रक्तेंगल ट्रा करके कर रहा हूं, तो कि आप इसमें मल्टिपल भी कर सकते हैं, ओके हम सारी उप्शन देखेंगे, इसमें इसका लग्दा, यह रक्टेंगल मैंने इसमें आप्टेंगल कर दीया है, ठीक है, अभी यह जो Park … we import scale के लिए ? और जैसे काने हैं, जैसा मैंने इस सेलیک्ट करता हूँ. यह मारी ट्राइंग испया गया है. अगर इसका scale जो है वो रेटक्स scale है मैं इसको यहाँ पर region करता हूँ जैसे मैंने region किया है तो यह थोड़ी सी अभी reasonable view में आ गई है तो हमारा जो interest का area है वो यह alignment है जहां पर हमने यही print करनी है अब ही अगर आप देखें तो यह alignment जो है यह बिल्कुल horizontal भी नहीं है और vertical भी नहीं है यह inclined है तो हमने अपने viewport में इसको rotate भी करना है ताके हमारे जो presentation है वो थोड़ी अच्छी नजर आए तो इसके लिए जो पहले मैं आपको थोड़ा explain कर दूँ किसको हम rotate कैसे करेंगे मैं model space में क्लिक करता हूं जैसे मैंने model space पर क्लिक किया है तो यहां में अपने drawing में model space में आ गया हूं यहां पर अगर आप लोगो चेक कर रहा हूं तो मैंने यह जो line है इसको मैंने horizontally print करना है ताके यह मेरी 90 degree पर आए यहां से होरीजोंटल बिल्कुल सीजी है तो यहां से मैं इसका angle measure कर लेता हूं यहां से मैं इसका angle measure कर लेता है यह almost जो है वो 20 degree है ठीकिए यह जो आपने काम करना है इसको आपने बाद में delete कर देना है ओकि अब िन यहां पे ले आउट में आ जाता हूं अगे तो यहां पे जो है मैं इसको भी रोटेट करता हूं इसके लिए मैं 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 mv setup की Command देता हूं जैसे मैंने mv setup की command दी है तो mv की command दी है तो यहां पर mv setup आ गया है मैं यहां पर interface करता हूं यहां command bar में कुछ मजीद new commands आई हैं यहां पर align पर click करता हूं और rotate viewport पर click करता हूं जैसे मैंने click किया अभी मुझसे base point के लिए पूछा जा रहा है drawing में just मैं यहां पर click करता हूं और यहां पर मैं अपना angle था 20 था तो मैं इसको minus 20 करता हूं तो मेरी drawing जो है वो यहां पर rotate हो गई है ठीक है अभी मैंने इसको adjust करना है scale के साब से तो मैं list की command है हमारी vsc पहले हमने v press किया था अभी मैं इसको s press करता हूं ठीक है क्यूंकि हमने इसको rotate कर दिया है viewport को module space में सेम ही रहे गए हैं ताकि हमारे coordinate यह सिर्फ हमने viewport को change किया है ताकि हमारी drawing जो है वो बराबर एक scale में print हो सके तो मैं इसको थोड़ा सा zoom ज्यादा कर देता हूं ताकि आप लोगों को समझे नहीं में असानी हो कि यह scale की command इस पे अफ्यक्त हो रही है या नहीं हो रही तो यहां पर मुझे scale जो है 1 into 1000 चाहिए जैसे मैं 1000 इंटर करता हूं तो आप लोग देख सकते हैं मारी यहां पर मैंने इसको पैन करके थोड़ा सा सेट कर दिया है यहां पर मैं इसको अब एक नाम देता हूं ओके टेव करता हूं तो आप लोग देख सकते हैं यह हमारी जो आप लोग देख सकते हैं बिलकुल होरीजंटल है और बड़ी अची प्रेजंटेशन है इसमें इनकलाइंड में जो है यह इसके कौर्णर वगरा जो है वो कट रहे थे इसलिए हमने इसको रोटेट कर लिया है तो हमारी प्रेजंटेशन अची होगी और दूर सा हमें पूर सांत में की प्रिंट करेंगे मगर सांत में की प्रिंट करेंगे मेनस अची करें में नीउ ह्योपोट्ति यह हैं उनको समझने में असानी हो जाए, ठीक है, तो यहां पे मैं preview करता हूँ और इसको ok कर देता हूँ, ok, close, यहां पे हमने अपनी sheet लानी है अभी template, तो वो already है हमारे पास, मैं यहां पे ctrl v press करता हूँ, ठीक है, यह template आगी है हमारे पास, इसका भी हमने base point देना है 0,0, जैसे मैं तो यह अपनी जगा पे stack हो गई है, ठीक है, तो यहां पे अभी हमने, जो है, viewport create करना है, तो इसके लिए जो है, मैं इसको draw कर रहा हूँ अभी, ok, मैं आपनी draw कर रहा हूँ इसको, ठीक है, आप लोग precise भी अपनी drawing के साब से इसको कर सकते हैं, ok, यहां पे मैं इंटर करता हूँ इसको, और यहां से मैं fillet से इसको, इसके साथ जो इसको match कर देता हूँ, ठीक है, तो यह हमारा viewport बन गया है, इसको आपने viewport में अभी convert करना है, vse chart command है, ok, v4mview, और जैसे मैंने इसको click के है, आप लोग देख सकते हैं, यहां पे हमारी drawing इ मैं इसको region करता हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं, यह इसमें आ गई है, तो अभी हमने यह हमारा interest का area है, तो हमने इसको print करना है, इसमें, तो अभी फिर मैं command run करता हूँ, vse, इस तब हमें s press कर रहा हूँ, ok, और जैसे मैंने इसको select किया है, ok, तो आप लोग देख सकत हमारी इसमें आ गई है, अभी मैं इसको rotate करता हूँ, mv setup, ok, और यहां पर मैं इसको align करता हूँ, rotate करता हूँ, और यहां पर click करता हूँ, और minus 20 करता हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं, यह drawing जो हमारी viewport में आ गई है, vse, ok, s, ok, इसको मैंने select किया, और यहां पर मैंने 1000 press किया, ok, तो यह हमारा viewport में बन गया है, ok, अभी जो है, इसमें हमने अपना viewport scale भी print करना है, यहां पर मैं इसको enter press करता हूँ, जैसे मैं enter press करूँगा, तो यह आप command bar में देख सकते, enter new scale, or just enter fast stop, तो मैं just enter कर रहा हूँ, अभी यह stop हो गया command हमारी, और यहां पर अभी मैं अभी यहां पर मुझे key plan print करना है, तो मैं यहां पर rectangle create करता हूँ, ऐसे ही एक रपनी, ok, मैं यहां पर rectangle ले रहा हूँ, ok, इतना काफी है, ok, यहां पर मुझे key plan print करना है, तो vsc, ok, s, sorry, vsc, b, ok, यहां पर मैंने इसको viewport किया है, तो यह यहां पर हमारा key plan आ गया, ok, की प्लान आ गया है, यहां पर मैं इसको region कर रहा हूं, और यहां पर मैं z w, और यहां पर मैं इसको zoom extend कर देता हूं, ओके। तो यह की प्लान हमारा बन गया है, मैंने इसको स्केप किया है, बाहर है इसको क्लिक किया, आप यहाँ पे एक और वीव को रेट करके आपने कुछ नोट या कुछ भी जो है, इन्फरमेशन यहाँ पे भी प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है, तो मैं इसको प्रिंट करके देखता अभी इसको मैं B का नाम देता हूँ, तो यह आप लोग देख सकते हैं, पहले हमारी शीट A थी, अभी हमारी शीट B है, यहाँ भी हमारे पास की प्लान भी आ गया है, हमारी लाइनमेट भी प्रापरली प्रिंट होके आ गया है, और हमने अपना वीव कोड स्केल जो है, वो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, इसका मैं पेज सेट अप फिर कर रहा हूँ, ओके, मोडिफाई, पीडी एप, यह जो पेज है हमारे पास मैंने वो ले लिया है, प्रिव्यू, और इसको मैंने एंटर प्रेस किया और ओके कर दिया, यहाँ पे मैं कंट्रोल भी करता हूँ इसमें टेंपलेट आ जाएगी, और यहाँ पे मैं इसको 0,0 इंटर कर रहा हूँ, तो यह टेंपलेट अपनी जगा पे चलीगी, यहाँ पे हमारे पास जो है, हम जो ऑप्शन ट्राई करेंगे, वो हम मल्टीपल जो हैं, अगर हमारे पास कुस मल्टीपल सेक्शन हैं, हमने यहाँ पे परिंट करना है, एक ही शीट में मल्टीपल सेक्शन परिंट करना है, और उनका स्केल डिफॉर्ट रखना है, तो वो हम कैसे रख सकते हैं, या स्केल पैं, अगर हमारे पास व्यूप में ज्यादा हैं, और हमने हowa peach scale के सास्थ, उनका scale आख करना है, टैबुलर फ सब्सक्राइब है इसको मैं यह सी कमांड देता हूं ओके वी ओके यह मेरा व्यूपोर्ड बन गया अभी इसमें डबल क्लिक यह है और यहां पर जो है हमारे पास जो कुछ अब्जेक्ट हैं आम उसको यहां पर प्रेंट करेंगे तो मैं इसको थोड़ा सा जून कर लेता हूं और यहां पर मैं इसको रीजन करता हूं एक दब फी रीजन कर रहा हूं तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर मेरे पास कुछ जो है यहां से मैंने कुछ सेक्शन बना कर रख्या हुए है तो इनको हम जो है अपने अभी वीव पोर्ट में आपने हिसाप से इसको करते हैं हम्हूं करता हूं और इस तफ मैं एस की कुमांड देता हूं इसका हमने स्केलDie्स करना है bil रखते हैं मैंने काफी यह जोटा हो रहा हूं है को एक हाफी छोटा हो रहा है तो मैं इसको 50 देता हूं ओके 40 40 में ये set हो रहा है तो मैं इसको escape करता हूँ बाहर click करता हूँ अभी मैं दूसर rectangle इसमें draw करता हूँ ये दूसर एक rectangle मैं draw कर रहा हूँ rectangle draw हो गया E.S.C. V for view ये view create हो गया है इसमें अभी ये जो है हमारी triangle है इसमें और मैं इसको एक दबार region करता हूँ, region करने के बाद मेरे पास यहाँ पर यह जो section है, मैं इसको select करता हूँ, VSC, as far scale, यहाँ पर मैं इसको 25 पर scale देता हूँ, 55, sorry 50, यहाँ पर मैं इसको enter press करता हूँ, और यहाँ पर मैं इसको scale जो s के साथ परिंट कर देता, पहले वाले में हमने नहीं किया था, इसमें मैंने कर दिया है, अभी एक और कर लेते हैं हम लोग, rectangle, rectangle, okay, यह बन गया हमारे पास viewport, अभी इसको हम पहले VSC command दिया, VE से हमने इसको mview में convert किया, और यहाँ पर मैंने इसको zoom किया, जैसे इसको region किया और यहाँ पर हमारे पास यह जो section है, यहाँ से मैं से section लेता हूं इसका यह वाला, और इसको अभी हमने करना है.. scale as for scale, इस view को मैंने select किया और यहाँ परBen इस स्केल 50 किया, 50 के बाल मैं इसको 40 करता हूं और मैंने इसको इंटरप्रेस किया और यहां पर मैंने इसका स्केल जो है वो लिख दिया आप लोग देख सकते हैं यह वान इसको 40 है और यह वान इसको 50 एक और ट्राइ करते हैं हम लोग और यहां पर मैं इसको एक दफर रीजन करता हूं इसको मैंने रीजन कर दिया है और यहां पर मुझे जो अब्जेक्ट चाहिए वो मुझे यह वाले अब्जेक्ट चाहिए ओके वी एस सी पुके एस ओके एस ऐस क्यों में जोनदा चोटे आ रहे हैं तो मैं इसको 50 करताहूं तो 50 में हमारे जोग्जेक्ट आलमोस्थ इसमें त्वित हो गए तो यहां पर मैं इसको इंटर प्रेस करताहूं और यहां पर मैं इसका scale जो है, वो mention कर देता हूँ, ओके, इसको मैं अभी print करके check कर लेता हूँ, ओके, और यह हमारा see हो गया, ओके, तो आप लोग देख सकते हैं, विद scale जो है, हमने अपने ड्राएं को print कर लिया है, और यही scale जो है, आप यहां भी, अगर यह सेम scale है, तो आप लोग यहां भी इसको put कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में इतना ही, उमीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, थैंक्स वार वाचिंछ, आला आपिसमयाि१.